बिस्मिल्लाइर रह्मान रहीम, असलाम लेकूम, वेलकम है आपका हमारे चैनल नाइन स्पाइस, जिसमें उमीद करती हूँ कि आप सब खेरी असे होंगे, तो आज हम लेके आए हैं, आपके लिए बहुत ही मज़ेदार, इंस्टेंट बन जाने वाले समर ड्रेंक्स, जो गर् मानों को सर्फ करने में बहुत नजाएगा, प्रेश करते हैं, थ्री वर्जन मोहीतो, इनके लिए हमें चाहिए, ये तीन तरहां के ड्रिंक्स हैं, जो तीन मुसलिफ तरीकों से बनते हैं, जिनमें मुसली लैमन और पतीने का इस्तमाल होता है, तो सबसे पहले जो हम बनाने इसको एड़ करते वक्त आपको बताते हैं, तो चलिए इसकी तियारी की तरफ चलते हैं, यह हमने एक ग्लास ले लिए, ग्लास में हम अपने सबसे पहले एड़ करेंगे लैमन के चंक्स, लैमन के रास्पी तो हम यूज करेंगे हैं, तो आप सोचते होंगे कि लैमन के चंक रप्तिय स्यूक्यक की यूस किये जा रहे हैं यूःक चिलके की छुश्पू होती है उन्हीं प्रोश्पूय की लगती है। और इसमें पिशनाप बविध करेंगें एक लेमंन का रश भी ऐड़ करेंगे हैं लेमन के चंग सेट कर लिए अब हम इसमें 15 से 20 पुदीने की पतियां इस तरह तोड़के डालेंगे ग्लास में हमने लेमन के चंग और पुदीने के 15 से 20 पत्ते तोड़के डालें हैं और अगर आपके पास मडल हो तो वैलन गुड अगर नहीं है तो हम बेलन से ही काम चलाएंगे यह देखिए यह कितना सबर्दस्त इसका लेमन का चूस भी निकल रहा है और पुदीने का फ्लेवर भी निकल रहा है इनको हम अच्छे तरीके से इनका रास निकालेंगे ताके हमारे ड्रिंग में इसका फ्लेवर शामल हो सके लेमन का रास बेतरीं तरीके से निकल आया है और पुदीने की पत्तियां भी काफी मेश होती हैं इसको हमें बिल्कुल मेश नहीं करना बस इसी तरह से तलकासा मेश करेंगे लेमन और पुदीना मेश करने के बाद इसमें थोड़ा सा एड़ करेंगे वन पिंच जितना ब्लैक सॉल्ट वन टी स्पून शुगर हमने पाउडर में बनाई है आप चाहे तो इस तरह से भी आड़ कर सकते हैं और यह सीक्रेंड इंग्रेडियंट हमारे पास इन्दो है हाफ टी स्पून इसकी भी एड़ करेंगे और एक इसमें लीमू का राजचामिल कर रहे हैं अगर हम आपको कैमरे से दिखा सकें तो यह देखें कितना शांदार हमारा ड्रिंक त्यार हो रहा है एक पूरा लैम इसमें निशोड़ेंगे तो यसे लिए आप बारी है सोडा अट करने की आप सोडा भी इसमें एड़ कर सकते हैं इस पोई भी ड्रिंक जैसे के स्प्राइड या पिर सेवन भी एड़ कर सकते हैं चले ड्रिंक एड़ करते हैं यह देखे हमारा कितना रिफ्रेशिंग सा लाइट लाइट से पुदीने और लीमू के फ्लेवर के साथ ड्रिंग बिल्कुल तियार है अब दूसरे ड्रिंग की इसमें भी लैमन के चंग से एड़ करेंगे सिरफ 6-8 पतियां पुदीने की डालेंगे लीमू का राज से एड़ करेंगे इसमें कुछ इंक्रेडियन्ट हम स्किप कर रहे हैं वो ने डालेंगे क्योंकि यह लैमन मोही तो बन रहा है लैमन का जूस लैमन के चंग से एड़ कुदीने की पतिया इसमें एड़ हो चुकी है इसमें पाउडर शुगर हमने यूज करेंगे पीनो का यूज नहीं करेंगे और एड़ करेंगे थोड़ा सा ब्लैक पेपर और इसको मडल करेंगे ताके पुदीने का फ्लेवर और लैमन का फ्लेवर हमारे ग्लास में अच्छा सा आ जाए तो चलिए इसको हलका सा मडल करते हैं अपनी सेकंड ड्रिंग में हमने शामिल किये हैं लैमन चंग्स, लैमन का राज, पुदीना और थोड़ा सा काला नमक इन सब को हमने अच्छे से मडल कर लिया है और आब इसमें एड़ करेंगे हम क्राश कीवी बरभ और अपना ड्रिं तेस्पुल और वेक्तरीन ड्रिंग त्यार हो गया है अब अपने जो पहले ड्रिंग बनाया था क्रश आइस एड़ करेंगे यह दौर ड्रिंग हमारे बिल्कुल त्यार है अब हमारा तीसर ड्रिंग त्यार होने जा रहा है जो के आलू बुखारे का ड्रिंग है इसमें हमने आलू बुखारा लिया उसको पील ओफ किया पील ओफ करने के बाद उसकी हमने गाड़ी से यह पेस्ट त्यार की विया है और इसमें इसको बनाने के लिए सबसे पहले ग्लास में एड़ करेंगे एक लेमन का जूस इसके साथ इनो का अच्छा फ्लेवर आना चाहिए और इंसा तर्च आना चाहिए इसलिए 1प इसमें इनो का एक तर्चारत की है और यह हमारे पास आप देख रहे होंगे कि यह बड़ी जबर्दसी हमने इसकी पल्क त्यार कर लिया और दो से तीन और यह चार इसमें इसके चम्मच एड़ किये हैं इसको मिक्स करेंगे और बिल्कुल थोड़ा सा बहुत थोड़ा सा बैक पेपर भी एड़ कर देंगे क्राश आइस एड़ किये इसमें क्राइश को अच्छा खासा एड़ कीजिएगा क्यूंके ड्रिंक ठंडा अच्छा लगता है तो सोडा बोटल जो भी आपके पास हो सेड्रक स्काइड या कोई सा भी सोड़ा आप इसमें डाल दीजिएगा तो लीजिए हमारा थर्ड ब्रिंक भी बिल्कुल त्यार है अब इसमें थोड़े से पते एड़ करेंगे पदीना के उसके साथ हम इसके चंग से एड़ करेंगे और पदीने की एक टेहनी इसमें एज़ डेकुरेशन हम लगा देंगे तो ये देखिए हमारे तो लीजिए हमारे तीनों मज़ेदार से ड्रिंक त्यार हैं आप भी इसको जरूर ट्राइ कीजिएगा और हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताइगा कि आपको कैसे लगे अगर अच्छे लगे हों तो अपने फ्रेंड एंड फैमली के साथ जरूर शेयर कीजिएगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलिएगा मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ आपके लिए और कुछ ड्रिंक्स लेके आएंगे तो इजाज़त दीजिए अल्ला हाफिज